नमस्कर वीजारतियों ओनलाइन कक्षाउ में आपका स्वागत हैं हम अधिन करें कक्षा बारा और हमारा रीश है अनिवारे हिंदी अनिवारे हिंदी हमारी दो दूत्यय पुस्तिक है प्यूश प्रवाहा तो उसके हम पहले अध्याय का जो अधिन कर रहेती जो कि पंडित चंदरधर सर्मा गुलेजी द्वारलिखीत कहानी है उसने कहा था उसके दो जो दृष्षे था है उनका हमने धन किया पहला जो दृष्षे था उसमें एक बालग और बालिका जो है अमरसर की जो बाजार है वहां मिलते हैं और उनके बीच में बाचित होती है तो उसक इसमें किस प्रकार से वहां पे हमारे भारतिय सैनिक हैं उनकी स्थिति कैसी है किस प्रकार से वर है रहे हैं तो उसका वर्णन वहां पे किया गया था और उसका हमने अधनी किया था इसमें जो लहना सी हैं हैं वजीरा सी हैं और सूबेदार सी हैं तो इनके आपस में बाचि कि आगी क्या हो रहा है तो चलिए बढ़ती हागी दो पहर रात गई है अंधेरा है सनाटा चाय हुआ है बोधा सी है खाली बिश्कुटों के तीन टीनों पर अपने दोनों कंबल बिचा कर और लहना सी है कि दो कंबल और एक बरकोट और कर सो रहा है आप देखिए इसमें कि जो दो पहर भी चुकी है रात की और अंधेरा जो है उचाया हुआ है और सनाटा भी चाया हुआ है बोधा सी है अब ये बोधा सी है कोन है तो चलिए आपको मैं बता देता हूं कि बोधा सी है भी उन्हीं की रेजिमेंट का एक सिपाही है और यह है सुबेदर का बेटा है और साथ ही साथ जो हमने पहले दिर्श्व में बढ़ा था ना कि लहना सी है और लड़की से पूछता है कि तेरी कुडमाई हो गई क्या तो ये उसी का लड़का है ठीक है ना और ये पहली बार ही यहां पर लाम प्याया था त्यूद में आया है और इसको बुखार है बीमार है ये तो इसके कारण से जो लहना सी है इसका काफी ख्याल रखता है और काफी ख्याल क्यों रखता है ये हम पढ़ेंगे आगे के भागों में तो बोधा सी है खाली पर खड़ा हुआ एक आँख खाय की तरफ देख लेता है कि कोई दुशमन दो नहीं आ रहा हुआ और दूसरी बार जो बोदा सियं के दूबले शिर्श पर लो देखता है यानुकि तरफ निगार रखता है कि कहीं उसे कोई तकलिप तो नहीं हो रही है बोधा सीयं करहाया अब करहाया मतलब थोड़ा सा क्योंकि बीमार था तो करहाने की जो आ जाई तो क्यों बोधा भाई क्या है अब बोधा भाई क्या है अब क्योंकि लहना सीयं बार बार उसके तरफ देख रा था तो इसले थोड़े से करहने पर ही उसने कहा कि क्या облаत हो गई है तो बुधासिययं कहते है कि पानी पिला दो लहना से ने कटौरा उसके मु hate से लगा कर पुछा कि कैसी हो ने पानी पिल कर बुधावला कमप Alm이시 कूट रही है औंप कम पी डूट रही है है रोम रोम में तार दोट रही है दांत बज रही है funciona अब तार बज रहे मतलो कि थंडी जो लहे रहे हैं सेकता कि थंडो यू है वह मेरे inbox है पर दोत रही है और Jazz रही हैं और कम कम की वज़ासे में दांत भी बज रही है अच्छा मेरी जरसी भाई लो अब देखें लहना से कितना स्मर्पित है अपने करतवे के प्रती अब यह किस कारण से से कर रहा है वह हम पढ़ेंगे आगे कि मेरी जर्स्य पहन लो और तूम अब बोदा से किता है कि तूम क्या करोगे तो गाते कि मेरे पास तो सिगडी है और मुझे गर्मी लगती है पसीना आ रहा है अब देखिएए सर्दी बहुत है और है लेगि फिर भी वो उसका मन रखने के लिए ज़ी गाते है कि मेरे पास त से तुम मेरे लिए अब साहर दिन होगायें मेरे लिए इन जान को पुल के लिए लहना सिया वेरा स्वेंजासि मेरे और साल sowएरी है खोड़ी रही है भिलायद से बुन-बुन कर भेज रही है मेमे रखanting गजो वहां की ओरतियों तो गुरून का भहला क्री यह कहकर लेहना अपना कोट उतार कर दर्श्य उतार एक तो तरसी उतारने लगता है तो बदतास ही सच गलते हो और नहीं जूट जूट wouldn't सची कह रहा हूँ कि मेरे पास में एक जर्सी और है गर्म है और विलाज से बनकर जो मेमे ना भीज रही है जो तो इस कारण से मेरे पास में और भी है मैं वो पहन लूँगा यो कहकर नहीं करते बोधा कोश ने जबर्दस्ती जर्सी पहना दी और आप खाकी कोट और जीन का कमacular जीन का कुट पहना होë अब में की जर्सी वह बेजिए तो इसी कळा के ओलका था यी ती सच नहीं था बौस्तिता नहीं ती आदा गहंटा बिता इतने में खाई के मुह से सुब्यदार हजाराशी है अब आदा घंटा ही बिता था उसको अपनी जर्शी दिये हुए बोधासिये को तो खाई के मुझे से आवाजाई सुबेदार हजारा सी है कौन लप्टन साहब अब लप्टनिंगेंट साहब जो हो आ गए है हुकम हुजूर कहकर सुबेदार तनकर फौजी सलाम करके सामने हुआ देखो इससे मैं धावा करना होगा मील वर की दूरी पर पूरव के कोने में जर्मन खाई है अब देखिए लप्टन साहब आ गई है तो खाई के पास में वाज आती है हुकम हुजूर पूरव के दूरी पर पूरव के कोने में एक जर्मन खाई है जर्मन साहब वाँ पे बैठे हुए है उसमें पचास से ज्याद है जर्मन नहीं है इन पेड़ों के नीचे नीचे दो खेत काटकर रास्ता है तीन चार घुमाव है जहां मोड है वहां पंद्रह जवान खड़े कराया हूं तुम यहां दस आदमी छोड़कर सब का को साथ ले उनसे जा मिलो अब देखिए जो लेप्टन है ना तो लेप्टन साब जो आ चुकी है स्थाने बोलचाल की भासा में लेप्टन साब का गया है तुम यहां से जाओ और एक मिल के दूरी पर पुरी उदिशा में जर्मन खाई है वहां पर पंद्रह ज्यादा जर्मन नहीं है और जो रस्ता है ना वह यहां से पेड़ों के निचे निचे दो खेत को काट तर बनाये गया रस्ता और तीन-चार घुमाव आएंगे जहां मो करतें डटे हो तो यहां रहेगा अज़िय का शुर्ण कर जो खाईना वो जो बड़ा घड़ा है उसको चीन लेना वहां कबजा कर लेना और जव तक दूसरा हकम नहीं मिले तो वहां पर ड़टे रहना वहां से आना मत हम यहां रहेगा अब जो लेपट्टीन वह कहता है कि म हाँ ही कहा जाते हैं तो जैसा उन्हों ने हुकम दिया वैसा सभी चुप-चाप जो है उस अब त्यार हो गई बोधा भी कंबल उतारकर चले लेगा तब लहना ने उसे रोका अब बोधा से काफी बिमार था तो हुकम मिला तो आदेश मिला लेप्टिन हेंट का तो वह भी मिला उतारकर चले लेगा तब लहना से ने उसे रोका लहना से आगे हुआ तो बोधा की और इशारा किया लहना से समझ कर चुप हो गया पिछे दस आदमी कौन रही इस पर बड़ी हुजत हुई अब लहना से आगे हुआ तो बोधा की और इशारा किया अब लहना से ने उस की हुज़त हुई हुज़त का मतलब होता है यह उर्दू का सब्सक्राइब वैसे तो की विवाद होने लगया कि कौन रहेगा वहाँ पर कोई रहना नहीं चाहता था समझा भुजा कर सुबेदार ने मार्च किया अब समझा भुजा के न दस सैनिकों को वहाँ पर छोड़ा है अब जो लेप्टन साब आयतना वहाँ पर जिसने सुबेदार को आदेश दिया था कि तुम यहां से चले जाओ और आगे एक मिल भर की दूरी पे ही पचास जर्म सैनिकों को खाई है तुम उस पर जाकर हमला कर दो और अपने यहां पर सैनिकों को ले जाओ और सिर्फ दस सै आप छोड़ दो अब लेप्टन साब लेहना की सिगरी के पास मुहां फिरकर खड़े हो गए और जेवसे सिगरेट निकाल कर सुलगाने लगे दस मिनट बाद उनने लेहना की और हाथ बढ़ा कर कहा लो तुम भी पियो अब दस मिनट तक तो कोई बात चाही थी नहीं लेकि दस मिनट बाद में जो लेहना सिया की और हाथ बढ़ा की लेप्टन साब ने का कि लो तुम भी पियो आँख मारते करते लेहना सिया सब समझ गया आँख मारते करते मतलों कि पल भर में ही लेहना सिया सब कुछ समझ गया मुहें का भाव चिपा कर बोला लाव साब हाथ आग गया कि यह जो उनके लेटनेर थे ना वो नहीं है यह अलग ही कोई जर्मन हो सकता है तो मुहें का भावचीप अगर बोला लाव साहब हाथ आगी करते ही उसने सिगडी के उजाले में साहब का मुए देखा बाल देखे तब उसका मा था ठंका मा था ठंका मतलब कि उसको कुछ संस्या हुआ आशंका हुई लप्टन साब के पट्टियों वाले बाल एक दिन में ही कहां उड़ गए क्योंकि उनका जो लेटनेर था ना तो उनके जो बाल थे वो पट्टियों वाले थे आपने देखा भी होगा पुरानिस में कि जो तस्वीर है तो उसमें जो अंग्रेज अब सर्वगरा थे खाल धिकारी थे तो उनके जो बाल थे पत्टिदार होते थे solen में तो लेटन ने कहा कि लप्टन साहं को पट्टियों वालब वालान वो एक दिन में कहां चले गए और उनकी जिए कैदियों किसे कटे बाल कहां जा गए शायद सहा प्राप कि होई है औ कोई और होगा तो जांचने के लिए कि लेटन साहब उन्हीं की रेजिमेंट की है या नहीं कोई और है तो क्योंकि पांच साल से वह उनकी रेजिमेंट भी थे तो जांचना चाहा है तो देखे किस प्रकार से वह प्रतियुत्पनमति का प्रयोक कर रहा है उसमें की क्यों कब जाएंगे अब हो प्रसंद बूछे रहे लेपटनेंट detecting Thank You और UM सभाथिव खतम होने पर क्यों यह देश पसंद नहीं अब जी क司ते है कि यह लड़ाइओ मिद्धा, खतम कि यहां जागाना चाहता है कि जो लेफ्टनेंट है वह वास्टिवीक है या कोई और हैं तो गैता कि पार साल यहीं कि पिछले साल नक्ली-लड़ाई के पीछे जो हमें जगाधारी जीने में शिकार करने गए थे तो गहता हाँ वहीं जब आप खुटे पर सवार थे तो फिर हाँ फिर वो गयता है कि हाँ वही जब आप खोते पे सवार थे और आपका खान सामा अबदुल्ला रास्ते की मंदिर में जल चड़ाने को रह गया था आप खोता घजे को कहते हैं तो देखिए अगर उसने कहा उसको ऐसे था लेना सिया को कि अगर उनका लेटिनेंट है तो व या अबदुल्ला रास्त एक एक मंदिर में जल चड़ाने को रह गया था तो देखिए वो कहता है लेटिनेट जो कहता है बेश्क पाजी कहीं का सामने से रहत है नील घाए निकली कि ऐसे बड़े बड़े कि ऐसी बड़ी मैंने कभी ने दिक्ती थी और देखिए कि नीलगा के साथ की सिकार खेले मज़ा है क्यों साव सिमले से तयार होकर उस नहीं लगाए का सिर आ गया था नहीं है क्या सिमले से वो तयार होकर उसका सिर आ गया था क्या आपने कहा था कि रेजिमेंट की मैस में लगाएंगे हाँ पर मैंने वह विलायत भीज दिया ऐसे बड़े सिंग थे दो दो फूट के तो हों गई हाँ लहना से दो फूट चार इंच के थे तुमने सिग्रेट नहीं पी आप लेटिन को पता ही नहीं कि जो नील गाई अब गरा है तो उसके जो सिंग नहीं होते और वो भी इतनी दे दो दो फूट के न तो कहता है कि हाँ लहना से दो फ कुछ अधर गुसा अव उसे संदेह नहीं रहा था ऐए अव पहले तो उसको संदेह था की यह हमारे लेफट नेट का संदेह गे और यह हमारे नहीं है लेकिन भीकिन की जुट्वण नहीं को दुश्मन थीन वह मुझा और उसने जट पट निश्चे करलिया की क्न जा जो अब उसने निश्चय कर लिए हम में क्या करना Chinese ओ आ थे मुझे क्या करना हिए न्देरे में कि सोने वाले से ठकराया और अंधेरा था खंदर के अंदर खाई ये तो वे कि सी सो कोई सो रहा था वह उसे टेकर आ गया कौन वजीरा सी है हाँ कहो लहना क्या क्यामत आ गई है जरा तो आख रगणे दी होती है अब ये क्यामत क्या होते हैं बता सकते हूं कि आप कियामत कहते है कि भुकंब या किसी प्रकार की जो है विपत्ती जो है क्या वो विपत्ती आ गई है कि कोई तो थोड़ा थोड़ी देर सौने भी नहीं दिया मेरे को तो ऐसा ऐसी क्या विपत्ती आ गई थी जो तुम ऐसे टकरा रहे हो और कर रहे हो तो यह है भागतीन और जो दिश्शिश चार में ही देखी कि होश में आओ, कियामत आई और लप्टन सहब की वर्दी पहन कर आई है आज देखिए वो कता है कि होश में आओ, वजीरा सी है वाँ पे था वजीरास ने कहते है क्या जाम मिल वो कहते है क्या हो गया इसा तो वो कहते है लेप्टन साहब यहां तो मारे गई यहां कैद हो गई है अब देखिए वो कहते है कि लेनास ने कहते है यहां तो लेप्टन साहब को पकड़ लिया गया कैद कर लिया यहां फिर मारे गई है उनकी कहा कि सुबेदार सियां को तो इस ने भेज दिया वहाँ पे अब ये लब्टन साहब की वर्दी पहन कर कुछ जर्मन आ गया है और सुबेदार सियां ने इसका मुह नहीं देखा और मैंने देख लिए इसका मुह और बाते भी कि मैंने इस से साफ उर्दू बोलता है पर अब भी उर्दू ने सिर्फ वो ही बोल रहा है वारिक उर्दू नहीं आती उसको और मुझे पीने को सिग्रेट दी है तो वजीरा से कहते है तो अब अब मारे गई धोखा है सुबेदार हो रहा किचड में चक्कर काटते फिरेंगे और यहां खाई पर धावा होगा और कहत हमला हो जाएगा उठो एक काम करो और कहते है लैना से वजीरा से उठो और एक काम करो पल्टन के पैरों के निसान देखते देखते दोड जाओ अभी बहुत दूर नहीं गई होंगे सुबेदार से कहो एकदम लोट आवे खंदक की बात जूट है और वो कहते है कि तुम भा हां पता तक ने कढरके देर मत करो और कहते है कि पिछले रश्प्सटि निकल जाओ खंदग के इस खाइगे और पता तक नहीं लना चाहिए यानि किसी को कानूकान खान क। चीज़े किसी को पता नहीं लेके देर मत करो हुकम तो यह है कि अब वो कहता है वजीरा से कहता है कि हुकम तो यह है कि हम एक खंदक मी रहने है अब वो लहना से कहता है कि ऐसी तैसी हुकम की अरे हुकम क्या करेगा जब बचेंगे नी तो ना मेरा हुकम जमादार लहना सी है जो इस वक्त यहाँ सबसे बड़ा अफसर है उसका हुकम है और वो लहना सिरा कहते हैं कि मैं हुकम दे रहा हुत मैंJack jogo जो अधिकारी है को हुन है बहुत मैं ही हुम जमादार लहना सिरा ही हुम और वो हुकम तुमें दे रहा है मैं लप्टन साब की खवर लेता हूँ अब खवर लेता हूँ मतलो जाकि फिर उनसे परताल करता हूँ मैं पर यहां तो तुम आठ ही हो अब बजीरा से कहते हैं कि तुम आठ ही हो अब लेहना से कहते हैं कि आठ नहीं दस लाग है हम एक एक अकालिया सिख सवालाग के बराबर होता है चले जाओं अब देखिए अब गुर्गोविन सिंग ने कहा है न कि सवालाग से एक लड़ाओं तो गुर्गोविन सिंग कहा हूँ इस प्रकार से तो एक एक अकालिया जो सिख है वो सवालाख के बराबर है सवालाख अगर आजाए ना सामने तो भी जो अकालिया सिख है जो सिख है वो हार मानने वाला नहीं है और तुम कह रहे हैं कि सिर्फ तुम आठ हो चले जाओ अब वजीरह से कहते हैं कि तुम चले जाओ लोटकर खाई के मुहाने पर लहना से दिवार से चिपा गया अब लोटकर खाई का मुहाना जो था ना जो गेट था उसका तो उसके लहना से दिवार से चिपा गया और वो देख रहे कि लप्टन वो क्या कर रहा है वहा बेल के बराबर के तीन गोले निकाले अब बेल नी है ये बेल है यहाँ पे कि छोड़ छोड़ जो तीन बंब निकाल ली है अपनी जेमे से तीन गोले निकाल ली है तीनों को जगर जगर खंदर की दिवरा में गुशेड दिया और तीनों में एक तार सा बांद दिया तार के आगे सूथ की एक गुथी थी, जिसे सिगडी के पास रखा, आप देखिये लहना सी है जो है, वो देख रहा है कि किस प्रकास से जो सुब्धार है ना, जो लप्टनाया है, तो किस प्रकास से वो जर्मन सैनिक है, जर्मन अधिकारी है और वह हुआ उनकी खंदक पर कबज़ा करना चाहता है और उसने देखा कि उसने बेर किया कार के तीन गोले निकाले और तीनों को जगा जगाई खंदर की दिवरा में गुशेड़ दिया है और तीनों में एक सा तार बन्दा हुआ है तार के आगे सूत की एक गुथी थी जिसे सिगडी के पास रखा उक्यों की सिगडी तो जला रखी थी लेना सिये ने तो जो एक तारों की गुथी थी उसके साथ में सूत की गुथी बांद रखी थी तो उसको सिगडी के पास में रख दिया बाहर की तरफ जाकर एक दिया सलाई जाकर गुथी पर रखने अजरे के बाहर की तरफ वो जाने लगा है तो गुथी जो थी जो कह सकते हैं अपने जो एक प्रकार से सूथ का एक गुच्छा जो था वहां पर रखा था तो उसके दिया सलाई जाकर भुज़ाना जाता था यह तनी देर में बिजली की तरह दोनों हाथों से उल्टी बंदुख को उठा कर लहना सी एने साभ की कोहन पर तान कर दे मारा अब देखे बिजली की तरह से इप-ियंगी उसे लहना सी एने क्या करना है तो वो हाथ होआ थी उसने जो है उसके लिए जो है अपनी जो बंदूख थी लहना सियंगे पास में तो उसको उटा गरके तो सहाब जो थे उसकी कोहने पर तान कर दे मारा धमाकी के साथ सहाब के हाथ से दिया सलाई गिर पड़ी अब धमाका हुआ है यादि जो और से मारा धमाका हुआ गिर पड़ी है वो सहाब जो थे और दीरा सलाई भी गिर पड़ी है लहना सियंगे कुंदा सहाब की गरदन पर मारा और सहाब आहा मीन गोट कहते हैं चीत हो गई अब देखिए जो एक कुंदा जो है यादि की हथा कह सकते हैं उसका आपने तो जैसे ही लहना सियंगे उसकी कुंदा सहाब की गरदन पर मारा और सहाब जो आहा कहते हुए मीन गोट कहते हुए चित हो गई चित हो गई बेहोश हो गई लहना ने तिनों गोले बीन कर खंदक के बाहर फैंक के और सहाब को गसीड कर शिगडी के पास लेटाया अब देखिए उसने देख लिया था लहना सियाने की ये जो जर्मन है वो कहां कहां वो लगा रहा रहा है गोले लगा रहा है हाना बेज़ गया करके तो उनको निकाल तिनों को निकाला और बाहर फैंग दिया खंदक के और साहभ को घसीर कर वो सीग्री के बास लेक के लेड़ा ले आए और और वहां लेटा दिया जेब के दासी ली तीन चार लिफाफे और एक डायरी निकाल में अपनी जेय के हवाले कि लाँतियां अब देकर तलाशी है ती दो पेट किए झापकी है? आज मैंने बहुत वाते सीख Queens V ouvert Day Shhesia है अफिर लेहारी गारी है कि मैंने बहुत सी वाते सी बाते की सीखने सीखे लीट है अद्दी के सीखने को सेफने है कि मैंने पहली बार यह सेखा है कि सीखेंस पीता है rows यह सीखा की जगा-धारी दिखें में नील-गाई होती हैं दजक्ट बहल रोनेंगि दो फूट 4 इंच करे। सीख樫 करtoon ने जिने. हैंे कि मुम्सिनमान खांसमा जो मंदिर में जल अब वो से प्रस्टों पूछा है लेना सी है कि तुम बताओ तो सही है कि ऐसी जो है साफ उर्दो तुमने कहां से सीख लिया है कहां से सीख क्या है हो तो हमारे लप्तन साफ तो बिना डैम के पांच लफ्ज भी नहीं बोला करते थी क्योंकि यह क्लाम कह सकते हैं डैम जो सब कह सकते हैं अर्धिकारी जो भी था तो उसकी जो पत्रून या जो पैंट की जेव हैं उनके तलासी नहीं ली थी सहाव ने मानो जाडे से बचने के लिए दोनों हाथ जेवों में डाले अब लेना से यह को लगा कि जाडे से बचने के लिए सर्दी से बचने के लिए उसने जो है अपने दोनों हाजेव में टाली है फैसे को पता नहीं थे जाने वाले सिये कि तो बड़े हो पर मॉझे का लहना इतने बर्स लब्टन साथ के साथ रहा है अभ अब लहना कहता है कि तुम तो तुम बड़े हो यह माजिय का जो लहना सी है इतने बर्स लप्टन साब के साथ ही रहा है उसे चकम्हाँ देने के लिए चार आंक्र चाहिए जयाना कि पूरा जो चॉकणना होगा तो ही वो मुझे जो है चकमा दे सकता है अर्थार्थ अर्थ मुझे जो है पार-पार सकता है लेकिन तुम जो है तीन महीने हुए एक तुर्की मौलवी मेरे गाम आये था और वो कहता है कि तीन महीने होगे कि एक तुर्की जो मौलवी था मेरे गाम में आये था ओरतों को बच्चे होने के तावीज बांटता था और बच्चों को दवाई देता था अब तुरक का कोई मोल भी वहां मेरे गाम में आ गया तीन महीने पहले तो अरतों को बच्चे होने के तावीज बाणता था और बच्चों को दवाई देता था चोधरी के बढ़ के नीचे मंजा भिछा कर हुका पिता रहता था और चोधरी साब हैं वहां गाम के तो उनके जो बढ़ है बढ़ का पेड था उसके नीचे वह मंजा मंजा मतलब चार पाई जो भिछा कर हुका पिता रहता था और कहता कि जर्मनी वाले बड़े पंडीत हैं कि जर्मनी वाले बड़े विद्वान हैं वेद पढ़ पढ़ कर उन में से उसमें से वीमान चलाने की विद्या जान गई है। में से वीमान चलाने की विद्या जाने की विद्या जाने वाला है। वो कहता है कि मेरी सरकार के खिलाव तो नहीं कुछ कह सकता है। और वो कहता है कि मैंने मुला की जो दाड़ी ना वो मूर दी थी दाड़ी काड़ दी थी उसकी मैंने। और गाव से बहार निकाल गया था और कहा था कि मेरे काम में अगर पैर रखा तो देख लेना फिर। साहव की जेव में से पिस्टोल चला और लहना की जांग में गोली लगी। अब देखिए अब उसको तो लगा था कि लहना सी है को कि वो ठंड की विज़े से जो साहव जर्मन साहव हैं वो हाथ डाल रही है लेकि उसको नहीं पता था कि वो जो है ठंड की विज़े से नहीं बलकि उसकी जो जेव में रखी हुई पतलून की जो जेव में रखी हुई जो पिस्टोल है तो वहें चला देगा तो साहव की जेव में से पिस्टोल चला और लहना की जांग में गोली लगी। की इतर लहना की हैंडरी मार्टञा के दो फाइर नहीं साहब की कपाल करती हैंघे की लहना से हैंग के जो जो फाइरू से Sk tape की जाय करती हुई अब कपाल के जाय करना की जो कुछ से रहे ना उसको भेद दिया अब सिर में गोली मारी है उसने सी दी दढ़ाका सुनकर सब दोड़े आई तो दढ़ाका सुनकर यान की जो आवाज ना गोली के आवाज सब दोड़े आई बोधा चिलाया क्या है अब बोधा से चिलाया कि क्या हो गया कि ऐसा क्या हो गया जो इस प्रकार से हो रहा है तो लेहना से ने उसे यह कहकर सुला दिया कि एक हड़का हुआ कुट्टा आया था मार दिया अब हड़का हुआ या ने कि हड़का हुआ कुट्टा है ना जो हर किसी के पीछे बागता था और हो सकते कि हमें खाया था हड़का हुआ कुट्टे किस कस्कर बांदली नहीं दूख़ी कर नहीं करना चाहता बताना नहीं चूहता दो श्रसेथ भिशांते हो टनी तो हो जाता उपहले सी भिमार था बाकी जो थे उन से उस वहाल कह दिया और सबी जो बंदों के लेकर त्यार हो गए लेहना ने साफ़ा फार कर घाव के दोनों तरफ पटिया बांद कर कसकर बांद ली घाव मास में ही था अब जो गोली है न वो पार कर गई है घाव मास के अंदर ही था पट्टियों के कसने से लहू निकलना बंद हो गया इतने में सतर जर्मन चिलाकर खाई में गुश पड़े अब देखिए अब जर्मनों की ये साजिश थी वहाँ से सूबेदार को तो वहाँ से भेज दिया है बाकी सैनिक चले गए सिर्फ अब वहाँ पर कितने रह गए है आठ नो सैनिक ही रह गए थे अब दस थे वहाँ पर दस में से एक तो बिमार है और सिर्फ जो है एक्टिव कह सकते अपनी वो आठ ही थे अब इतने में सतर जर्मन चिलाकर खाई में कूद पड़े सिख्ँ की बंदुकों की बाड़ ने पहले धाव cran को रोका अब पहलctar जो धावा किया न सतर सैनिक होने जर्मन जो सैनिक थे उन्होंने तो पहला जो धावा था जो आक्रमन था उसको रोक दिया प्र दूसरे को रोका पर यहां थे आठ आठ अब देखिए आठ ही थे मैंने आपको बताया ना पहले पहले दस रुके थे यहां पर वज़िरासियं को तो भीज दिया उसने लेहना सियने की जा सुब्यदारसियं को और उको बुला के लिया यहां पर कोई विपत्ती आने वाली है यह जो हमारे लपन नहीं है और यह तो कोई और ही है कोई दुस्मन ही हमारे यहां पर आगये तो एक तो वहां चला गया एक बोदासियं बिमार हैं तो इस कानल से कुल आठ ही थे यहां पर यहां थे आठ लहना सी हैं तक तक कर मा रहा था अब तक तक कर मतलब कि देख देख कर मा रहा था कि कोन है कहा है वह खड़ा था और लेटे हुए थी अब वह अपने मुर्दा भाईयों की श्रीर पर चड़ कर जर्मन आगे घुशे आते थी आप पूर जर्मन जो है वो अपने मुर्धा जो भाई हैं यालिकि जो जिनको लेहना सी हैं उनके साथ जो ने मार दिया था अब चुं जून के मारे थि न वो तो उनके जो शरीर है मरे मृत जो शरीर है उनके उपर से उचड़चड़ कर जो जर्मन सैनिक वा आगे घुश से आती थी थोड़े मिंटो मेवे अब थोड़ी दिर में क्या हुआ अचानक आवाज आई वह गुरू जी दी फते है वह गुरू जी ता खालसा तो ऐसा जो घुश लगाते हुए वह आ गए है और धनादर बंदोखों के फायर जर्मनों की पीठ पर पढ़ने लगे अब देखिए पीठ पर पढ़ने लगे एक सामने से वार और पीछे से वार हो रहे है एन मोके पर जर्मन दो चकी के पाटों के बीच में आ गए अब एन म हो जाते हैं बीचे से सुबे दर हजारा सी एक जवान आग बर्षाते थे और सामने लहना से के साथ ही के संगीन चल रहे थे अब संगीन मैंने आपको पहली बताए था कि बंदूग के आगे जो एक चक्पूट लगा रहता है जो छूरा लगा रहता है तो उसको संगीन का जाता है पास आने पर पिछे वालों ने भी संगीन पिरोना सुरू कर दिया अब जो भी पास आगे तो गोली नहीं चला रहे हैं वो संगीनों से ही मार रहे हैं उनको तो इस परकार से किस परकार से हमला हो रहा है किस परकार से जो लहना सी है उसने प्रतित्वन मती जो है उसका प्रयोग किया और किस प्रकार से उसने अपनी सूजबूज का प्रयोग करते हुए सूबेदार सी है जो है और अपने जो साथी है उनकी जान बचाई है तो इस प्रकार से जो लहना सी है इस कहानी का मुख्य पात्र है लहना सी है जो एक प्रतितुपन मती कह सकते हैं करतवे निश्ट कह सकते हैं और अपने जो करतवे के प्रतिस मर्पीत भाव रखने वाला एक सच्चा सी पाही है तो इस प्रकार से उसने अपनी जो खंदक थी उसको दुस्मनों का धीन होने से बचा लिया और सुबेदार जो हैं वो पीछे से आ गई हैं और जर्मन सैनिकों को पीछे से संगीन से पिरोने लगे और लेहना सीयं के साथ ही आगे से तो इस प्रकार से सभी सैनिकों को मार दिया तो आज के भाग में इतना ही कल हम पढ़ेंगे तीसरे भाग के अंतरकत कि क्या और भी सैनिकों आती है क्या जर्मन के क्या वे सभी सैनिकों को मार देती है तो क्या होता है और किस प्रकार से जो लहना सी है तो उसके जो घाव हो चुका है क्या उसका महरमपटी हो रही है या नहीं हो रही तो ये पढ़ेंगे हम भागतीन के अंत्रगत आज के लिए इतना ही धन्यवाद